आनंद सागर के टेलीविजन शो रामायण में हनुमान का किरदार निभाने वाले विक्रम मस्ताल शर्मा ने कुछ दिनों पहले ही कांग्रेस की सदस्यता ग्रहण की थी, जिसके बाद आज उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार सिर्फ विज्ञापन कर सकती है, प्रदेश में विकास नहीं। साथ ही उन्होंने कहा कि जो व्यक्ति भाजपा के कुशासन को उजागर करता है, उसकी आवाज को दबाने की कोशिश होती है।
विक्रम मस्ताल शर्मा ने कहा कि मोकैप के नाम पर समाज के हितों की आवाज जो लोग उठा रहे हैं, उनकी आवाज बंद कराई जा रही है। मस्ताल ने कांग्रेस पार्टी ज्वाइन करने के कारण बताते हुए कहा कि मेरे गांव में एक तालाब है जिसकी नहर 20 वर्ष से कच्ची है। इसकी शिकायत छोटे से लेकर बड़े अधिकारी तक की गई थी, लेकिन शिकायत का कोई निपटारन नहीं हुआ। एक सौ इक्यासी में शिकायत दर्ज कराने के बाद भी समस्या समाप्त नहीं हुई। कुछ दिनों बाद अखबारों में आया कि एक सौ इक्यासी सीएम हेल्पलाइन को सीहोर में प्रथम स्थान मिला। जब समस्याएं खत्म ही नहीं हुई तो पहला स्थान कैसे मिल गया? इससे तो सब जाहिर होता है कि ये सरकार जनता की आवाज दबाकर पहला स्थान पा रही है।
मेरे गांव का तालाब है, उसकी नहर करीबन 20 वर्ष से कच्ची है। मैंने उस समस्या को लेकर संबंधित अधिकारियों से बात की कि भाई साहब इसको बनवा दीजिए। अधिकारियों ने मेरी बात नहीं सुनी। मैंने उसको लेकर एक सौ इक्यासी में शिकायत की। मुझे कहा गया कि बहुत बड़ी योजना है, अगर आप इस पे अपना शिकायत दर्ज कराएंगे तो आपका काम हो जाएगा। मेरी शिकायत एक तल से दूसरे तल, दूसरे तल से तीसरे तल तक जाती रही। मुझे फोन आते रहे कि आप अपनी शिकायत वापस लीजिए, शिकायत वापस ले लीजिए। जब मैंने नहीं सुना तो उन्होंने मेरे नंबर को बंद कर दिया। कुछ दिन बाद मैं अखबार में पढ़ता हूं कि एक सौ इक्यासी सीएम हेल्पलाइन को सीहोर में प्रथम स्थान मिलता है। मतलब आप जनता की आवाज को दबा दीजिए और प्रथम स्थान आ जाए, प्रथम स्थान आ जाइए। कुछ दिन बाद फिर मैंने एक विज्ञापन देखा। उस विज्ञापन बहुत बड़ा था। मुझे लगता है जितना विज्ञापन में खर्च किया गया होगा उतने में तो शायद हमारे वो नहर की मरम्मत हो जाती।
विक्रम मस्ताल शर्मा ने कहा कि यदि आपको विकास देखना है तो आप छिंदवाड़ा जाइए, यहाँ पर स्कूल से लेकर अस्पताल तक हर जगह अच्छी व्यवस्थाएं हैं। वहीं हम बात करें मुख्यमंत्री शिवराज के गृह क्षेत्र बुधनी की, तो वहां विकास के नाम पर सिर्फ विज्ञापन ही देखने को मिलते हैं। विक्रम मस्ताल शर्मा ने कहा कि जो लोग बाकी फिल्मों पर डंडे और झंडे उठा लेते थे, वो लोग आदि पुरुष जैसी फिल्म जिसमें हमारे आराध्य का घोर अपमान हुआ है, उस पर चुप क्यों हैं? फिर आगे उन्होंने कहा, भाजपा सिर्फ धर्म का इस्तेमाल राजनीति के लिए करती है, इसलिए उन्होंने आदि पुरुष को बैन नहीं करवाया।
जब मैं छिंदवाड़ा गया तो kamalnath जी ने कहा कि आप ज्वाइन करने से पहले छिंदवाड़ा घूमिए। मैंने छिंदवाड़ा को लेकर बहुत कहानियां सुनी थी, बहुत बातें सुनी थी, छिंदवाड़ा मॉडल के नाम भी सुना था पर देखा नहीं था। और जब मैं छिंदवाड़ा पहुंचा तो मुझे लगा कि मैं किसी मेट्रो शहर में आ गया हूं। जिस तरह का विकास था वहां पे, वहां विकास की बातें नहीं थी, विकास हो रहा था, विज्ञापन नहीं था, रियलिटी थी। तो लोग दो दो मिनट पे झंडे डंडे उठा लेते थे, वो नजर नहीं आए। मुझे बड़ा अचरज हुआ कि आप सिर्फ और सिर्फ धर्म का इस्तेमाल राजनीति के विषय पर ही करते हैं। क्या आप इस फिल्म के साथ खड़े हैं? प्रोड्यूसर एसोसिएशन ने भी इस फिल्म का विरोध किया। माननीय प्रधानमंत्री जी को पत्र लिखा कि इस फिल्म का बंद कर देना चाहिए, ये ओटीटी भी रिलीज नहीं होना चाहिए, पर उस फिल्म को आपने कहीं भी बैन नहीं किया। तो मुझे लगा, मैं बहुत आ, मेरा बड़ी भावना है रामायण से, हनुमान जी से। मैं माँ, मुझे इतना दुख हुआ कि मुझे लगा कि अब ये तो बहुत ही अनर्थ चालू हो गया है।
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले,
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। Dakhal News
आपके हक में।
आप देख रहे हैं dakhal news.